जब भी इधर रास्ता देख लिए पिछले तीन साल से ग्राम परदान ने खरंजा लगवाया है मिट्टी गिरवाया है लेकिन पिर भी बरसात होती है बरसात होती है तो भी आए दिनिया हमेशा पानी लगा रहता है लोगों का पैदल चलना दुस्वार हो गया यहां पर तो क कि मिट्टी गिरवा के खरंजा उचा करवा दिजिए लोग आये लेकिन हो कहते हैं कि हमसे कोई मतलब ने है काम पर और गाओ सभा में किया किसी को आवास मिला है आज तक सुसुन्डी में नहीं एक भी मुख्यमंतरी आवास बना नहीं यह भी प्रदान मंतरी आवास में हू और बहुत मुझे अजीव लगा बिचीत्रे लगा कि इतनी सारी समस्याएं मुह बात कि हमारे गाओं में खड़ी हैं उसके बाद भी यहां के ग्राम प्रदान महोदे या कोई भी सरकारी अमला या परसासन इसके ध्यान नहीं नहीं दे रहा है एक्जामपल के तोर पर मैं ऐसे दो चार बिंदू पर बात करना चाहूँगा और अपनी सारी समस्यां में प्रसासन के थो बताना चाहूँगा कि सबसे पहले पंदरह साल हो गया शुसुंडी में पंदरह साल से इस गाओं का दुर भाग है कि यहां की बीपील सूची अब तक नहीं बनी है पूरे समस्या बहुत बड़ी है इस गाउं की दूसरी समस्या यह जितनी समय स्ट्रीट लाइटे हैं गाउं सभा में कम से कम सो इस्ट्रीट लाइट उसमें एक भी लाइट बरत्मान समय में चालू नहीं है सभी लाइटे खराब हैं जबकि आटियाई रिपोर्ट देखा जाए गूगल पर तो पता चला कि कई बार मेंटेंज के नाम टून का पैसा उतार के खर्च कर दिया गया एक बार दुर्भाग्य से हमारे गाउं में तेदुआ आया गया आपके पास उसका पेपर है जो पैसा पेपर है मेंटेंज बिल है दुर्भाग्य से एक बार तेदुआ हमारे गाउं में आ गया और तेदुआ मारा बेगे गाउवालों ने मार दिये तो उससमें गाउवालों की आवाज उठी थी कि नहीं सारी पूल पे लाइट लगा दिया जाए कि तेदुए नाया यह दूस त्वाग्य कर्मी तो नाया तु है ना दो 72 क करताए और गाउं में आज भी देखेंगे तु सारे कोई सफाई नहीं क्या प्रदान जी से सारी समस्य आए बताए जाती हैं। लेकिन जनता ने प्रहाँ जीसे आपनी बात कहना छोड़ दिया है क्योंकि जो भी आदम्रान जी कहां जाता है क्या मनला हमारी यह समस्या है तो हो कहते हैं कि हमसे कोई मतलब सब्सक्राइब कर दिया है और इतना नेगलेट कर दिये जनता को कि जनता ने प्रधान से पनी रिपोर्ट करना ही छोड़ दिया है क्योंकि किसी समस्या पो एक्सन नहीं लेते हैं इसकी अगले क्रम में जो हमारे गाहों की समस्या है कि पिछले 15 साल 10 साल से जितनी भी गाहों सभा में 132 की सरकारी जमीने हैं चाहे जलगा हो चाहे बारादगर और चाहे डांगर गाहों सभी जमीनों प्यतिक्रम आज भी चलना है ग्राम-पंचयत-भौन यहां पे है पूराना ग्राम-पंचयत-भौन remains ज़र जर हो चुका है और नए ग्राम-पंचयत-भौन की non कॽतेRI होज़े उन्हान की सभाली है पुकित सबसे बड़ा इसी है एक बुभुही करके जलासे है, बुभुही करके, वहाँ पे एक 18 मंदा जमीन है जलगा के नाम से, उस पे भी 18 मंदा जमीन पे इसी गाउं के एक सुमारूराम हमगाड में है, आज 18 मंदा जमीन पे अतिकरमन करके प्रदान रोखते हैं, पिछले 15 सालों से प्रदान आये और लेकिन किसी ने मतलब कि उस पे कारवाई करने के कोशिश नहीं की, क्या हो सुमारूराम दबंग है क्या दबंग नहीं है, चुकि अपने जमाने के तेज तरार थे, गाउवाले नहीं इतना जागरूप तो इतना नहीं जानते थे, आज गाउवालों को पता चला है, यह सबसे बड़ी समस्या, दिसरी चीज, जितनी इस समय आबादी है गाउ में, और जितनी नमीन परती है, सब पे अतिक्रमर चलना है, जबकि ग्राम परधान महोदे की जमेदारी बनती है, कि हर सारोजनिक जगहों को, चाह सरकारी 132 की जमीन हो, नमीन परती हो, आबादी हो, उसको सुरच्छा करने के उनकी जमेदारी है, लेकिन हर जमीनों पर अतिक्रमर करवादी है, कोई जमीन खाने नहीं हो, इसके बाद अगले करम की जो हमारी समस्या है गाउ की, कि अब तक एक भी हमारे गाउ में परधानमंतरी आवास या मुख्यमंतरी आवास की सूची नह नहीं आया, हमारे बारिस के समय में बहुत सारे राजभर बंदू और हर्जन बंदू गरीवी रेका से निचे जीते हैं, मकान गिर जाता है, तिरपाल डालके और शुपड़े में रहते हैं, लेकिन एक आवास अब तक नहीं बन पाया